प्रश्न सोलह, समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं में से एक को आधार के सम्मुख शीर्ष की ओर बढ़ाया गया है, सिद्ध करें कि बहिष्कोण आधार पर के कोण का दुगना है। तो यहाँ पे एक त्रिभुज बनाएंगे जिसका कि एक भुजा बढ़ाया गया है आगे। तो यहाँ पे त्रिभुज A B C, A B C में ए बी भुजा को डी तक बढ़ाया गया है, यहाँ पे डी लिखेंगे। तो कह रहा है कि समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं में से एक को, अब देखिए ए बी सी कौन सा त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। तो समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा बराबर होता है, तो ए बी बराबर है ए सी के यहाँ पे। तो कह रहा है समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं में से एक को, देखिए ए बी और ए सी बराबर है, तो उसमें से ए बी को बढ़ाया गया है, आधार के सम्मुख शीर्ष की ओर बढ़ाया गया है। सिद्ध करें कि बहिष्कोण आधार पर के कोण का दुगना है। तो सिद्ध करना है कि ये जो बहिष्कोण बना है, देखिए इसको कौन सा कोण कहेंगे, बहिष्कोण। तो बहिष्कोण जो बना है वो आधार पर के कोण, ये दोनों आधार का कोण है, देखिए ये दोनों आधार का कोण है, तो आधार पर के कोण का दुगना होगा, ये सिद्ध करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे चूंकि ए बी बराबर ए सी, देखिए ए बी और ए सी बराबर है, यहाँ पे ए बी भुजा ए सी के बराबर है क्योंकि समद्विबाहु त्रिभुज है, तो जब ए बी ए सी के बराबर है तो कोण बी बराबर कोण सी हो जाएगा। कोण बी बराबर क्या होगा, कोण सी होगा। इसको हम पहला लिख लेंगे। तो जब भुजा बराबर है तो उसका सम्मुख कोण भी बराबर होता है। त्रिभुज का भुजा बराबर रहने पे उसका सम्मुख कोण भी बराबर होता है। तो ए बी भुजा ए सी के बराबर है, यानी ए बी और ए सी बराबर है, तो ए बी के सामने कोण सी हो गया और ए सी के सामने कोण बी हो गया, तो कोण बी और कोण सी भी बराबर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होता है, तो ए बी बराबर ए सी, अतः कोण बी बराबर कोण सी हो जाएगा। अब लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में त्रिभुज ए बी सी में कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री। तो त्रिभुज का तीनों कोणों का योगफल कितना होता है? 180 डिग्री। ठीक है, इसको दूसरा लिख लेंगे। तो हम जानते हैं कि त्रिभुज का तीनों कोणों का योगफल होता है 180 डिग्री। ठीक है, तो त्रिभुज एबीसी में कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री हो जाएगा। अब लिखेंगे चूंकि बीडी, चूंकि बीडी एक सरल रेखा है, सरल रेखा है, अतः कोण डीएसी कोण डीएसी प्लस कोण बीएसी सी प्लस कोण ए बराबर 180 डिग्री होगा। तो देखिए कोण बीएसी कहें चाहे कोण ए कहें एक ही बात है। तो कोण डीएसी प्लस कोण ए बराबर 180 डिग्री होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों रैखिक युग्म बना रहा है। तो देखिए बीडी क्या है? एक सरल रेखा है, यानी एक सीधी रेखा है। तो यहाँ पे जो कोण बनेगा यहाँ से यहाँ तक, ये क्या होगा? ये कोण होगा 180 डिग्री का। ठीक है, क्योंकि सीधी रेखा पे 180 डिग्री का कोण बनता है। तो ये कोण और ये कोण दोनों को जोड़ेंगे तो 180 डिग्री आएगा रैखिक युग्म से। तो इस कोण को हम क्या कहेंगे? कोण डी ए सी कहेंगे इस कोण को, और इस कोण को हम कहेंगे कोण ए कहेंगे। ये जो कोण बन रहा है यहाँ पे कोण ए कहेंगे, या कोण बी ए सी भी कह सकते हैं। तो कोण ए प्लस कोण डी ए सी बराबर 180 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, इसको दूसरा लिख लेंगे, ये तीसरा, दूसरा तो हम लिख चुके हैं, इसको तीसरा लिख लेंगे, इसको दूसरा और इसको तीसरा। अब देखिए कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री और कोण डी ए सी प्लस कोण ए बराबर 180 डिग्री आया। तो दोनों यहाँ पे तीनों कोण का जोड़ 180 डिग्री है, यहाँ पे दो कोण का जोड़ 180 डिग्री है। इसका मतलब ये तीनों कोण का योगफल और ये दोनों कोण का योगफल दोनों बराबर हो गया, क्योंकि दोनों का जोड़ 180 डिग्री आया है। तो लिखेंगे अतः दूसरा और तीसरा से, दूसरा और तीसरा से कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर कोण डी ए सी प्लस कोण ए। तो दूसरा में क्या है, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री, और तीसरा में है कोण डी ए सी प्लस कोण ए। तो दोनों को बराबर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों का जोड़ 180 डिग्री आया है। अब देखिए कोण ए इधर भी है, कोण ए इधर भी है, यानी बराबर के दायां तरफ भी कोण ए है, बराबर के बायां तरफ भी कोण ए है, तो दोनों को काट देंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों तरफ प्लस में है तो इसको काट देंगे। अब देखिए कोण बी प्लस कोण सी के जगह पे कोण बी हम लिख सकते हैं, क्यों लिखेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे पहला से, पहला में हम क्या लिखे थे, कोण बी बराबर कोण सी, यानी कोण बी और कोण सी बराबर है, तो कोण सी के जगह पे कोण बी लिख सकते हैं या कोण बी के जगह पे कोण सी लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों तो बराबर है। तो इस तरह लिख लेंगे, कोण बी प्लस कोण बी, कोण सी के जगह पे कोण बी लिख दिए हैं क्योंकि दोनों बराबर है। पहला में हम लाए थे कोण बी बराबर कोण सी, तो यहाँ पे लिखेंगे पहला से, तो कोण बी प्लस कोण बी बराबर कोण डी ए सी। अतः अब देखिए कोण बी प्लस कोण बी क्या हो जाएगा, दो कोण बी, दो कोण बी बराबर कोण डी ए सी। तो यही सिद्ध करना था कि जो बहिष्कोण होगा आधार पर के कोण का दुगना होगा। तो देखिए बहिष्कोण कौन है, डी ए सी बहिष्कोण है और आधार का कोण हो गया कोण बी, तो आधार का कोण का दुगना है बहिष्कोण। तो लिखेंगे अतः, अतः बहिष्कोण, बहिष्कोण आधार पर के कोण का, आधार पर के कोण का दुगना है, दुगना है। तो बहिष्कोण जो है आधार पर के कोण का क्या है, दुगना है, क्योंकि देखिए कोण डीएसी, डीएसी क्या है, बहिष्कोण है। देखिए कोण डीएसी, डीएसी ये कोण क्या है, बहिष्कोण है, ये वाला कोण। तो कोण डीएसी क्या हो गया, कोण बी का दुगना या कोण सी का दुगना। तो कोण बी और कोण सी बराबर है, तो कोण बी का दुगना कहें या कोण सी का दुगना कहें, ठीक है। यानी बहिष्कोण जो होगा समद्विबाहु त्रिभुज में आधार पर के कोण का दुगना होगा, यही सिद्ध करना था।
तो दो कोण बी बराबर कोण डी ए सी, यानी कोण डी ए सी क्या है, कोण बी का दुगना है। तो लिखेंगे बहिष्कोण आधार पर के कोण का दुगना है।